नमस्ते दोस्तों, स्वागत है हमारी YouTube चैनल वैकेंसी अड्डा पर। दोस्तों, आपके सामने फिर से नया वीडियो लेके हाजिर होता हूँ। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग द्वारा, राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा स्कॉलरशिप में काफ़ी लेट रिप्लाई आने और स्कॉलरशिप को काफ़ी टाइम बाद अकाउंट में आने और स्वीकृत होने में टाइम लगने की जो परेशानी है उसको सॉल्व करने के लिए पंद्रह तीन दो हज़ार उन्नीस को एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है। क्योंकि दोस्तों 2017, 18 और अब 19 अभी तक छात्रवृत्तियों का आने में डिले हो रहा है, काफ़ी टाइम लग जाता है। किसी की 2017 की 2019 में आती है, 2016 की 2018 में आती है। इस कंटिन्यूटी को रोकने के लिए गवर्नमेंट ने सख्त कदम उठाते हुए कुछ इम्पोर्टेंट चेंजिंग किया है छात्रवृत्ति आवेदन करने और करने के कुछ रूल्स में, ताकि आपको जल्दी से जल्दी छात्रवृत्ति मिल जाए। और छात्रवृत्ति को अप्रूव करने के लिए मिनिमम टाइम की घोषणा भी कर दी है दोस्तों। तो आपके लिए बहुत बड़ी खबर है, अगर आप छात्रवृत्ति भरते हैं, आप इलेवेंथ ट्वेल्थ या फिर ग्रेजुएशन लेवल पे आप छात्रवृत्ति का आवेदन करते हैं तो गवर्नमेंट ने कुछ रूल्स चेंज किए हैं जिसका फॉलो करना और जिसको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी बन जाता है। पूरी बात करेंगे इस वीडियो की और सब कुछ जानकारी लेंगे, सारे पॉइंट्स जो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये सारे पॉइंट पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाल बटन दबाकर, उसके पास में एक बेल आइकन का जो निशान है, घंटी का जो निशान है, उस पर भी क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आप तक आसानी से पहुँचता रहे और ऑटोमेटिकली मैसेज के द्वारा आपको इंडिकेट करता रहे कि अगला वीडियो अपलोड कर दिया गया है। तो दोस्तों बात करते हैं और चलते आगे और बात करते हैं इस मैट्रिक छात्रवृत्ति या इससे दूसरी जो भी छात्रवृत्ति उसके लिए भी ये रूल्स लागू होंगे दोस्तों। तो बात करते हैं विभाग द्वारा संचालित उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति की विभिन्न योजनाओं यथा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, विशेष पिछड़ा वर्ग, आर्थिक पिछड़ा वर्ग, विमुक्त घुमंतु जाति, मुख्यमंत्री सर्वजन उच्च शिक्षा एवं अन्य पिछड़ा वर्ग में निम्न अनुसार सरलीकरण या संशोधन किए जाते हैं। तो दोस्तों साफ साफ देख सकते हैं कि कुछ चेंजिंग किया गया है दोस्तों। ये दोस्तों अभी वर्तमान में चल रहा है और ये अभी लागू होने वाला है। तो दोस्तों बात करते हैं और यहाँ साफ साफ आप देख सकते हैं सब डिटेल दी हुई है। सबसे नीचे जाते हैं, पहले तो बात करते हैं उक्त प्रावधान शैक्षणिक सत्र 2016-17, 17-18 के अब तक के स्वीकृत स्वीकृति के अभाव में शेष आवेदनों एवं 2018-19 के आवेदनों पर लागू होंगे। वर्तमान में जो भी आवेदन है सब पर लागू होगा। और 2016-17 से जिन कैंडिडेट की इन ऊपर रीजन की वजह से छात्रवृत्ति रुकी हुई है तो नो टेंशन दोस्तों, छात्रवृत्ति आने वाली है। कुछ चेंजिंग किया है, अगर ऑब्जेक्शन आया है आपका तो आप वापस से उसको क्लियर करें ताकि आपकी छात्रवृत्ति आने वाली है।
तो दोस्तों बात करते हैं पॉइंट नंबर एक पर जाते हैं तो वर्तमान में क्या है और क्या चेंजिंग हुआ है उस पर बात करते हैं। वर्तमान में जो है आय घोषणा पत्र पर आय का स्रोत पर चिन्ह यस करना होता था कि किस आय से, किस स्रोत से आपकी आय हो रही है। और दोस्तों इसमें चेंजिंग ये क्या कि विद्यार्थी द्वारा आय का घोषणा पत्र में आय का स्रोत पर चिन्ह अंकित नहीं करना है, चिन्ह अंकित नहीं करना है। करने की स्थिति में आक्षेप अंकित नहीं किया जावे बशर्ते विद्यार्थी निर्धारित आय सीमा से ऊपर ना हो। अगर आप दो लाख की आय अगर मानी जाती है तो दो लाख या दो लाख पचास हज़ार सो होना चाहिए। कहाँ से आ रही, कैसे आ रही, उसका कोई भी शो करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सरलीकरण किया पहला। दूसरा है विद्यार्थी द्वारा आय का घोषणा पत्र में दो उत्तरदायी व्यक्तियों के मोबाइल नंबर अंकित किया जाना। दो नंबर मोबाइल नंबर अंकित किया जाने का ऑप्शन था विद्यार्थी द्वारा, उसमें चेंजिंग ये किया है विद्यार्थी द्वारा आय घोषणा पत्र में दो उत्तरदायी व्यक्तियों के मोबाइल नंबर अंकित नहीं किए पर आक्षेप अंकित नहीं किया जावे, कोई आपको मोबाइल नंबर डालने की जरूरत नहीं है। तीसरा पॉइंट है छात्रवृत्ति स्वीकृत राशि पचास हज़ार रुपये से अधिक होने की स्थिति में आय घोषणा पत्र देने के वाले व्यक्ति का पैन कार्ड देना भी अनिवार्य कर दिया गया था, जिसको चेंजिंग करते हुए गवर्नमेंट ने किया है कि छात्रवृत्ति राशि के पचास हज़ार रुपये से अधिक होने की स्थिति में आय का घोषणा पत्र देने वाले व्यक्ति द्वारा पैन नंबर दिए जाने की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया जाता है, अतः इस आधार पर आक्षेप नहीं लगावें। दोस्तों इस लाइन का अर्थ बता दूं आपको, ये जो लाइन सबसे नीचे आ रहा है इस अतः इस पर आधार पर आक्षेप नहीं लगा, मीन्स अगर ये रीजन अब कमी पेशी रहती है तो गवर्नमेंट को ये रीजन बताकर फॉर्म को वापस रिसबमिट नहीं किया जाना है। तो ये लाइन सबके ऊपर है, आक्षेप अंकित नहीं किया जाए, मतलब कोई ऑब्जेक्शन नहीं लगाया जाए। अगर ऐसा इसकी जगह अगर ऐसा है तो ये अब चालू रहेगा। चौथे पॉइंट पे बात करते हैं, छात्रवृत्ति आवेदन की जांच एवं स्वीकृत हेतु वर्तमान में तीन स्तर क्रमशः शैक्षणिक संस्थान, जिला कार्यालय का सूचना सहायक अर्थात वेरीफायर और जिला स्तरीय अधिकारी स्वयं, ये तीन स्टेप होते थे एक फॉर्म को सर्टिफाई करने के लिए, क्लियर करने के लिए, स्वीकृत करने के लिए। लेकिन दोस्तों इसको चेंजिंग करते हुए क्या क्या है, शिक्षण संस्थान द्वारा आवेदन पत्र स्वीकृत अधिकारी को ऑनलाइन अग्रेषण करने के पश्चात जिला कार्यालय स्तर पर सूचना सहायक वेरीफायर को कम करते हुए जिला स्तरीय अधिकारी के स्तर पर ही आवेदनों की जाँच और वेरिफिकेशन का कार्य किया गया। एक स्टेप इसमें भी कम किया गया है। फाइव नंबर पॉइंट पे जाते हैं दोस्तों और देखते हैं वर्तमान में विद्यार्थी के आवेदन पत्र पर शिक्षण संस्थान वेरीफाई स्वीकर्ता अधिकारी या द्वारा आक्षेप लगाए जाने पर आवेदन आक्षेप पूर्ति हेतु विद्यार्थी की आईडी में ऑनलाइन आ जाता था। विद्यार्थी द्वारा आक्षेप पूर्ति किए जाने पर आवेदन पहले ऑनलाइन संबंधित शिक्षण शिक्षण संस्थान के पास जाता है। पचास शिक्षण संस्थान द्वारा ऑनलाइन आवेदन लॉक किए जाने पर वह आवेदन वेरीफायर या उसके बाद स्वीकृत अधिकारी के स्तर पर जाता था। लेकिन इसमें भी चेंजिंग करते हुए वेरीफायर स्वीकर्ता द्वारा फीस की रसीद अथवा अंक तालिका के संबंध में यदि आक्षेप है तो उक्त दोनों प्रकार के आक्षेपों की पूर्ति विद्यार्थी द्वारा की जाकर शिक्षण संस्थान के माध्यम से स्वीकर्ता अधिकारी के ऑनलाइन अग्रेषित की जाएगी। स्वीकर्ता अधिकारी उक्त आक्षेप को अतिरिक्त अन्य आक्षेप अंकित होने की स्थिति में आवेदन आक्षेप पूर्ति उपरांत सीधा स्वीकर्ता अधिकारी को प्राप्त होता है। एक स्टेप इसमें भी कम किया गया शिक्षण संस्थान वाला दोस्तों। बात करते हैं छः नंबर पॉइंट की, तो शिक्षण संस्थान द्वारा विद्यार्थी को फीस की एकमुश्त रसीद उपलब्ध करवाई जाती है। इस फीस की रसीद में शिक्षण संस्थान द्वारा विद्यार्थी को फीस के मदों की जानकारी उपलब्ध नहीं करवाई जाती है। फीस की रसीद नहीं उपलब्ध करवाई जाती है। मीन्स जो वो पॉइंट मैंने आपको शुरू में बताए थे आठ नंबर पॉइंट, मीन्स या बता दूं आपको, पहला नंबर एनरोलमेंट फीस होता है, दूसरा शिक्षण शुल्क होता है, तीसरा खेलकूद शुल्क होता है, लाइब्रेरी शुल्क होता है, लैब शुल्क होता है। जो भी शुल्क लागू होते हैं वो ट्यूशन फीस जो भी है वो आठ तरह के जो पॉइंट्स होते हैं जो है वो इस विवरण से रसीद को दिया जाना नहीं दिया जाता था, जिसके कारण ये रुक जाती थी। तो उसको रोकते हुए अब फीस का आठ विवरण को तो शो करना है, लेकिन वो अगर स्कूल से प्राप्त होती है तो नहीं तो कोई ऑब्जेक्शन उन पर नहीं दिया जाएगा। छात्रवृत्ति आवेदन पत्र में फीस के कॉलम में विद्यार्थी से केवल फीस की रसीद अपलोड करवाई करवाई जाएगी। विद्यार्थी के ऑनलाइन छात्रवृत्ति आवेदन पत्र में फीस की मदवार जमा राशि का विवरण या वास्तविक राशि की अंडरटेकिंग संबंधित शिक्षण संस्थान से प्राप्त या अनुशंसित करने का प्रावधान किया जाता है। अब कॉलेज या स्कूल में उसकी रसीद को पूरी डिटेल डिटेल में फीस काट के दी जाएगी। विद्यार्थी का आवेदन पत्र में बार बार आक्षेप लगाए जाने की प्रवृत्ति हमेशा कम बैक आ जाना है, उसकी कारण विद्यार्थी विद्यार्थी के आवेदन पत्र में प्रारंभ में ही भलीभांति जांच की जावे। छात्रवृत्ति पोर्टल पर उपलब्ध आक्षेप सूची में से आवेदन पत्र में लगने वाले आक्षेप एक ही बार में अंकित किए जावे। अनावश्यक विलंब को रोकने की दृष्टि से जिला कार्यालय को दोबारा आक्षेप लगाने की सुविधा पोर्टल पर नहीं होगी। बार बार एक ही एक एक स्टेप में एक बार ऑब्जेक्शन आता है, फिर उसको क्लियर करते हैं, दूसरा ऑब्जेक्शन आता है, तीसरा क्लियर करते हैं, तीसरा ऑब्जेक्शन आता है। ऐसा नहीं होगा, एक ही साथ में जितने भी ऑब्जेक्शंस हैं उसकी डिटेल आ जाएगी। आठ नंबर पॉइंट को अगर हम देखते हैं दोस्तों तो बात करते हैं आवेदन की पचास हज़ार रुपये से अधिक राशि की छात्रवृत्ति स्वीकृत किए जाने की स्थिति में भौतिक सत्यापन की अनिवार्यता। जिस किसी को पचास हज़ार से ज़्यादा की अगर स्कॉलरशिप आती है तो उसके भौतिक सत्यापन किया जाता था। गवर्नमेंट ने चेंज करते हुए आवेदन की पचास हज़ार रुपये से अधिक राशि की छात्रवृत्ति स्वीकृत किए जाने की स्थिति में भौतिक सत्यापन आवश्यक नहीं है। उस बिना भौतिक सत्यापन के भी उसको राशि उसके खाते में दी जा सकती है। नेक्स्ट पॉइंट में जाते हैं दोस्तों, छात्रवृत्ति आवेदन पत्रों के वेरिफिकेशन स्वीकृति और भुगतान की समय सीमा का निर्धारण किया गया है। कितने टाइम में डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने चाहिए, कितने टाइम में ऑब्जेक्शन जो क्लियर होना चाहिए और कब तक भुगतान आना चाहिए, उसका भी डिटेल जो टर्म्स और कंडीशन है उसको भी डिक्लेयर कर दिया ताकि अनावश्यक विलंब नहीं हो। तो बात करते हैं छात्रवृत्ति आवेदन पत्रों की वेरिफिकेशन, स्वीकृति और भुगतान की समय सीमा का निर्धारण किया जाता है।
शैक्षणिक संस्थान द्वारा जांच एवं अग्रेषण अधिकतम तीन सप्ताह के अंदर। प्रथम अलर्ट जो है वो दो सप्ताह के पश्चात, द्वितीय अलर्ट तीन दिवस पूर्व। उक्त अवधि में अग्रेषण नहीं करने पर आवेदन पत्र स्वतः अग्रेषित हो जाएगा। इसे विभाग द्वारा डीम्ड अप्रूव मानकर छात्रवृत्ति स्वीकार कर दी जाएगी एवं गलत भुगतान होने की स्थिति में संबंधित शिक्षण संस्थान होने की का नोडल अधिकारी उत्तरदायी होगा। स्वीकर्ता अधिकारी द्वारा अधिकतम तीन सप्ताह में स्वीकृत प्रथम अलर्ट। तो ये सब के लिए टाइम डिटेल जो है वो प्रतिबंधित कर दी गई है ताकि इस फिक्स समय में ये फॉर्म जो है आपका अग्रेषित हो सकता है और टाइम पर छात्रवृत्ति आपको मिल सकती है। तो दोस्तों इस प्रकार से ये जो सारे भी 2016, 17, 17, 18 और 18, 19 के जो पेंडिंग फॉर्म्स पड़े हैं उन सभी के लिए खुशखबरी है, आपकी छात्रवृत्ति अब अप्रूव होने वाली है। और अगर आप नए फॉर्म भर रहे हैं तो आपके लिए खुशखबरी है कि काफ़ी जो प्रॉब्लम है आपकी सॉल्व हो जाएगी, अनावश्यक जो आपके ऑब्जेक्शन आते हैं वो नहीं आएंगे दोस्तों। तो दोस्तों हमारे वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स बॉक्स में लिखकर जरूर भेजें दोस्तों, और किसी भी अन्य प्रकार की मदद के लिए हमें कमेंट्स का सुझाव जरूर मांगे या कोई भी डिटेल आपको चाहिए तो हमें कमेंट्स बॉक्स में लिखकर जरूर बतावें। और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Thank you दोस्तों।